एक मतलब एक शेर पढ़ता हूँ मैं। तारों की झुरमुट में चांद तन्हा थोड़ी लगता है, सिर्फ कहने भर देने से कोई अपना थोड़ी लगता है।
वाह वाह भाई वाह वाह वाह।
मेरे सामने उसका जिक्र करते क्यों हो तुम,
मेरे सामने।
मेरे सामने उसका जिक्र करते क्यों हो तुम, मैं कुछ नहीं कहता लेकिन यार अच्छा थोड़ी लगता है।
वाह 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 वाह।
एक गज़ल मुलाहिज़ा फरमा। जैसे उसके दिल में दाखिल होते हैं, एक नई दुनिया में शामिल होते,
वाह वाह वाह।
उसके चाहने वालों में मैं आखिर हूँ,
उसके चाहने वालों में मैं आखिर हूँ।
मैं पहली सफ में केवल बुज़दिल होते हैं। इन जख्मों से दर्द नहीं होता, इन जख्मों से मुझको दर्द नहीं होता, ये सब उसके इश्क के हासिल होते हैं। उस कंधे की ख्वाहिश हमको होती है, उस कंधे की ख्वाहिश हमको होती है, जिस कंधे पर अक्सर बोझिल होते हैं। एक शेर कि पढ़कर लिखने वाले ही तो शायर हैं, पढ़कर लिखने वाले ही तो शायर हैं, लिखकर पढ़ने वाले जाहिल होते हैं। गज़ल का आखिरी शेर, गज़ल का आखिरी शेर। उसके बदन पे तिलों के ऐसे छींटे हैं, उसके बदन पे तिलों के ऐसे छींटे हैं, जैसे रात में तारे झिलमिल होते हैं। उसके बदन पे तिलों के ऐसे छींटे हैं, रात में तारे झिलमिल होते हैं। एक और ख्याल, यार हम इस दुनिया के किस हिस्से में आ गए हैं, लगता है कि हॉकिंस वाले काले गड्ढे में आ गए हैं। मेरे कातिल हो सके तो खता ये मेरी माफ़ करना, गलती से मेरे खून के छींटे तेरे कुर्ते में आ गए हैं। कहा था जिसने कि उसकी डोली मेरे द्वारे ही जाएगी, कहा था जिसने कि उसकी डोली मेरे द्वारे ही जाएगी, ले उसकी डोली को कांधे पे हम ये किसके कूचे में आ गए हैं। हमें ये लगता था वो सफ़र के मील का पत्थर बनेंगे, हमें ये लगता था वो सफ़र के मील का पत्थर बनेंगे, हमारे पीछे जो आते आते हमारे रास्ते में आ गए हैं। आखिर में एक नज्म।
सुनाओ।
उसका चेहरा देखने लायक, माथा उसका चूमने लायक, उसकी आंखें झील समंदर, उसकी पलकें चाकू खंजर, उसके होठ ताज़ा गुलाब, उसका लहजा पुरानी शराब।
क्या बात है।
बाल उसके भूरे भूरे, बिना उसके हम अधूरे। मोहब्बत उससे हो जाती है, खूबी उसकी अच्छा गाती है।
हाय हाय।
उसमें अच्छा क्या है, सरेआम नहीं रोती। उसमें बुरा क्या है, किसी एक की नहीं होती है। बहुत बहुत शुक्रिया।
एक और बार, एक और भाई, एक और बार, एक और बार।
हो गया।